तरीके से पूरा ऐसे बदन में जकड़ के पकड़ लेते हैं, ठीक है? जो उनका हाथ था, कुछ मतलब बदन का मेरा उल्टा तरीके से मुझे पकड़ा, उसके बाद फिर भी कोरियोग्राफर ने कट किया।
अच्छा ये ये बताइए सबसे पहले ये बताइए कि आपको जब गाना दूसरा दिया गया था तो आप चुम्मा वाले पे चालू क्यों करवाया?
जी। मतलब?
यानी चुम्मा वाले पे आपने चालू करवा दिया ना पहले तो आपको दूसरा दिया हुआ था। हाँ?
जी, तो उन्होंने क्या पलंग पे जाके तुम सो जाओ, वो लड़का लोग का बीच में, ठीक है? कोई बात नहीं, वो लोग तो हम ही लोग का ना स्टाफ है, आप भी स्टाफ है, जाके उन्हीं में से सो जाइए। हम लोग देखिए, सबसे पहला बात हम एगो लड़की है, उतना लड़का का बीच में हम नहीं सो सकते और नहीं मुझे खुला में सोने जी।
आपके साथ छेड़खानी जब हुई थी तो वहाँ पे थाना था वहाँ से वहाँ पे क्यों आपने कंप्लेंट नहीं किया?
अरे भैया, मेरा मिसिंग तो वहीं पे हो गया।
आ, मैं भी एल्बम और वीडियो में काम दिलवाता हूँ लेकिन आ, सभी लड़कियों से मैं बोल देता हूँ कि आपका जो ज़िम्मेदारी है खुद अपना ही समझिए। नमस्कार प्रणाम आप लोग देख रहे हैं TSF News और आज हमारे साथ है gudiya_halchal जो काफ़ी विवाद में रहती हैं और इनका एक काफ़ी तेज़ी से वीडियो वायरल हो रहा है जो कि ये एल्बम करने के लिए गए थे और उसमें छेड़खानी हुआ। तो सबसे पहले स्वागत है आपका टीएसएफ।
बहुत बहुत धन्यवाद। और जो भी दर्शक ये वीडियो देख रहे हैं इस चैनल का माध्यम से, मैं gudiya_halchal आप सभी को नया साल का हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं देती हूँ।
gudiya_halchal आखिर ऐसा क्या हुआ था, सच्चाई जो शुरू से है वो बताइए।
देखिए, छब्बीस दिसंबर को मेरा एल्बम शूट था, वो भी वैशाली में।
जी।
और उसका पहले जो मतलब मुझे बुलाए थे, जो ऑफ़र दिए थे एल्बम सॉन्ग के लिए, वीरू किशन बंसी नाम है उनका, और उन्होंने व्हाट्सएप में मुझे दो गाने भेजे थे जो शिल्पी राज का सॉन्ग था। उसने मतलब गंदा तरीके से मुझे पकड़ा, उसके बाद फिर भी कोरियोग्राफर ने कट किया।
अच्छा ये ये बताइए सबसे पहले ये बताइए कि आपको जब गाना दूसरा दिया गया था तो आप चुम्मा वाले पे चालू क्यों करवाया?
जी। मतलब?
यानी चुम्मा वाले पे आपने चालू करवा दिया ना पहले तो आपको दूसरा दिया हुआ था। हाँ?
जी, तो उन्होंने क्या कहा, जो जो actress इस गाने के लिए आने वाली है वो नहीं आए हैं, ठीक है?
हम्म, अच्छा।
और इतना जल्दी एक लड़की कहाँ से जुगाड़ करे, आप कलाकार होके कलाकार का परेशानी समझ सकते हैं, आप ये वाला गाना मेरा कर दीजिए।
हम्म, हम्म।
उन्होंने रिक्वेस्ट किया, उसके बाद ही जाके मैंने ये गाना गाया। अगर वो बंदा, अगला बंदा जो था, वो बंदा अगर शुरू में मुझे वो वाला गाना अगर भेजता ना, तो मैं उसी टाइम उसका वो गाना उसी समय, क्योंकि सौ से डेढ़ सौ गाना, सौ मतलब सौ डेढ़ सौ कम नहीं होता है, सौ से डेढ़ सौ गाना अगर मैं रिजेक्ट कर सकती हूँ तो इसका गाना मैं क्यों नहीं रिजेक्ट कर सकती।
उसी समय मना कर देते।
जैसे अगला वाला बंदा का कहना है, वो मीडिया में आके इतना चटर-पटर बोल रही है क्योंकि और जो दो गाने थे वो गाना में मैंने इसको शूट नहीं करवाया है बोल के, इसीलिए वो बंदी मतलब ऐसी उल्टा सीधा बोल रही है। और अपना कहीं ना कहीं अपना नेम फेम बनाने के लिए। अच्छा एक बात बताइए, मुझे ये बिहार, झारखंड, यूपी, गोपालगंज, बेतिया में कौन मुझे नहीं जानता? आप जो आए हैं, आप भी मतलब मेरा नाम ही सुन के मुझे जान के ही आप आए हैं मेरे पास इंटरव्यू लेने के लिए, तो ऐसा कौन बंदा है मुझे नहीं जानता है? क्योंकि उनका भी एक जो मतलब जो एक मीडिया वाले उनका भी है, जिसका नाम भी मुझे नहीं पता, ना ही उनका कुछ सब्सक्राइबर भी कितना होगा वो भी नहीं पता, वो सब मत
टाइम ऑफ अयोध्या।
टाइम ऑफ अयोध्या।
नहीं नहीं, वो जो अगले व्यक्ति के पास जाके जो मीडिया ये किए हैं, ठीक है, वो बंदा बोलता है, जो कहीं ना कहीं gudiya_halchal नाम और फ्रेम के लिए वो आपके बारे में ऐसा बोलती है।
अच्छा अच्छा हाँ हाँ।
अगर मुझे नाम और फ्रेम के बारे में अगर बोलना भी रहता तो एक अच्छे कलाकार का लेके बोलते हैं, जैसे सौम्या पोखरेल ने खेसारी लाल का टैटू बना दिया, एक उसके संग एल्बम भी बना दिया, बहुत सुर्खियों में थी, अभी उनको रत्ती भर का पहचानने वाला कोई नहीं है। तो अगर मुझे नेम फ्रेम भी बनाना तो किसी बड़े कलाकार से मैं उलझती, तुमको तो रत्ती भर का लोग नहीं जानता है जो तुमसे हम ना नेम पर फेम कमाए। ऊपर से बिहार झारखंड में मतलब कौन मुझे नहीं जानता है gudiya_halchal का नाम से, जो भी हो कट हो गया। तो वो वाला स्टेप जैसे तैसे हो गया। फिर दूसरा स्टेप कोरियोग्राफर ने दिया, जो लड़की को गोदी में उठा के मट्टी में सुला देना है, हाँ, उसके ऊपर लड़की का बदन के ऊपर चढ़ के कंधा में किस करना है। तो मैंने बोले ये बंदा खड़ा होके मेरे संग स्टेप कर रहा है इतना बेहुदा तरीके से, अगर वो मेरे बदन में चढ़ेगा तो और भी कितना बेहुदा तरीके से वो मेरे संग स्टेप कर सकता है। और दूसरा मैं मैंने मीडिया का डर से वो स्टेप नहीं किया था, क्योंकि जो मैं हूँ वो हूँ, क्योंकि ब-, बहुत बड़े गले में आके मैं कहती हूँ मैं अश्लील का खिलाफ हूँ, अश्लील स्टेप नहीं करती हूँ, अश्लील हरकतें नहीं करती हूँ, ना अश्लील कपड़े में पहन के डांस करती हूँ। अगर कहीं ना कहीं वो स्टेप मैं कर भी लेती, वो गाना मेरा रिलीज़ भी होता, कहीं ना कहीं आप ही मेरे द्वार पे आके फिर मुझे ऊँची खड़ी सुनाने लगते, बड़े बड़े तो बोलती हूँ अश्लील का खिलाफ हूँ, तो वैसा गाना तुमने खुद कैसे रिलीज़ कर लिया है। तो इसीलिए मैंने वो स्टेप भी नहीं किया, तो उनको बुरा लग गया, तो वो डायरेक्ट मतलब मुझे ऊँचा खड़ा खड़ी वहीं पे खड़े खड़े सुनाने लगे, जो तुमसे तो कुछ नहीं करवाया जा रहा है, दूसरा कोई कलाकार होती तो उसको हम बिस्तर में हम लेके चल जाते।
ऐसा बोला उसने?
एक लड़की से बात करने का ये तरीका उनका सही था? एक ऊपर से कलाकार से कैसे बात किया जाता है जिनको आप खुद पैसा दे के इनवाइट किए हो अपने काम के लिए, तो वो बंदा वैसा बोलता है। दूसरा मैं जब वो ये बात कहता है तो मैंने बोला जो देखिए छोटे कलाकार बड़े कलाकार में यही फ़र्क होता है। जैसे कि बड़े कलाकार में आप पकड़ लीजिए अजीत आनंद जी को, अजीत आनंद जी धन बारू ये गाना रिलीज़ किया, कितना बढ़िया वो गाना चला है, गाना पे भी कोई अश्लीलता नहीं है और ना उन्होंने एल्बम भी बनाया कोई अश्लील टाइप का, लेकिन वो गाना कितना ज़्यादा चला पब्लिक में। और ये जो छोटे कलाकार का नेचर रहता है, थिंकिंग रहता है, ये लोग चाहते हैं कितना से कितना जलील हरकत मैं कैमरा के सामने लड़की के संग कर लूँ, कितना से कितना मतलब लड़की को नंगा मैं खड़ा कर दूँ कैमरा का सामने, उससे जल्दी जल्दी मुझे पब्लिसिटी मिलेगी, जल्दी जल्दी मुझे व्यूअर्स मिलेंगे, ताकि मेरा नाम और फ्रेम बने। तो मुझे वैसा नाम फ्रेम अपना नहीं बनाना था, वैसा मतलब अश्लील हरकत करके, तो इसीलिए ना कर दिया था बोल के वो बंदा को ख़राब लग गया। वो बंदा बोलता ओ बड़ा कलाकार अगर होगा तो उसके संग तुम बिस्तर में चल जाओगे, हम छोटे कलाकार हैं तो मेरे संग तुम बिस्तर में नहीं आओगे। तो ये कहाँ का मतलब जो बात मैंने उनको कहा है उसका जवाब ये सही दिया कि उन्होंने ख-, मतलब गलत दिया है। तीसरे में वो बंदा लाइफ में आके बोलता है जो तुमसे बिगनी पहना के डांस करवाया जा रहा था या सनी लियोन का शॉर्ट करवा के डांस करवाया जा रहा था। तो मुझे कहीं ना कहीं लगता है बिहार में जो औरत समाज का इज़्ज़त एकदम ही मतलब भूल गया है करना। बिहारवासी बिहारवासी को नहीं बोलेंगे, उस जैसा कमीना इंसान को बोलेंगे, वीरू किशन जैसा कमीना इंसान को, क्योंकि विगनी जो एक ड्रेस है, होता है, वो लड़की लोग का पर्दे का चीज़ होता है। हम लोग का माँ बहन चाहे हम लोग का, वो एक पर्दे का चीज़ होता है, जिसने वो लाइफ में आके बोला है। अब बोला, सनी लियोन का शॉर्ट करवा के तुमसे डांस करवाया जा रहा है तो बेटा मैं तुम्हें कह दूँ, तुम्हारा औकात भी नहीं है जो तुम मुझे बिगनी पहना के डांस करवाओ, चाहे तुम मुझे सनी लियोन का शॉर्ट, सनी लियोन सनी लियोन का जो वो नाम लिया है, मुझे लगता है सनी लियोन का पैर का नाखून में जो धूल जमता है उसका रत्ती बराबर तुम्हारा मतलब औकात नहीं है, ठीक है, जो तुम उनका नाम मुँह में लेते हो। दूसरा में वो बंदा बोलता है का हाँ बैचलर पार्टी में जाके कपड़ा खोल के जब डांस करती हो तब अच्छा है, ऑर्केस्ट्रा में नंगा नंगा कपड़ा पहन के काम करती हो वो अच्छा है। तो मैं तुम्हें एक बात कहना दूँ, जो पब्लिक मुझे प्यार करे सपोर्ट करे वो लोग चूतिया नहीं है। अगर मैं गंदी रहती तो वो लोग मुझे इतना प्यार सपोर्ट नहीं देते। और रहा बैचलर पार्टी में प्रोग्राम करने का, मुझे लगता है कहीं ना कहीं जिस बैचलर पार्टी में मैं कपड़े खोल कर डांस कर रही थी, कहीं ना कहीं उस बैचलर पार्टी में शामिल तुम्हारे बाप भाई भी थे और मेरे संग जो डांस कर रहे थे कहीं ना कहीं मुझे लगता है तुम्हारा माँ और बहन भी थे, इसीलिए तुमको पता चला है जो बैचलर पार्टी में मैं कपड़े खोल के डांस करता हूँ। मुझे किसी का माँ बहन के ऊपर ये सब शब्द यूज़ नहीं करना चाहिए था, लेकिन हाँ मैं भी एक किसी का घर का माँ बहन हूँ। जब वो अगला बंदा लाइफ में आके मेरे संग ऐसा गंदा मतलब बात में यू मतलब बोल यूज़ कर सकता है, तो बेसिकली मैं भी कर सकती हूँ।
अच्छा अ, मैं भी एल्बम और वीडियो में काम दिलवाता हूँ लेकिन अ, सभी लड़कियों से मैं बोल देता हूँ कि आपका जो ज़िम्मेदारी है खुद अपना ही समझिए।
जी।
और दूसरी दूसरी बात मैं बता दूँ कि आपके साथ छेड़खानी जब हुई थी तो वहाँ पे थाना था वहाँ से वहाँ पे क्यों आपने कंप्लेन नहीं किया?
जी। अरे भैया, मेरा मिसिंग तो वहीं पे हो गया था।
हम्म,
मैंने क्या सोचा, सबसे पहला बात देखिए, मैं कोलकाता से आई हूँ, बिहार में काम करती हूँ और बिहार में मेरे तरफ से कोई नहीं है, मेरा अपना कोई नहीं है। और सबसे पहला बात, मैं जो उसके ऊपर जाके मतलब ये करूँ, आवेदन दूँ चाहे एफआईआर करूँ, सबसे पहला बात उसका असली नाम क्या है वो भी नहीं मुझे पता, जहाँ असली में उसका नाम बीरू किशन है कि नहीं।
यहाँ पे कोई नहीं है।
ऊपर में उसका माँ बाप का नाम मुझे नहीं पता है, ना ही उसका घर का ठिकाना मुझे पता है जो मैं एफआईआर करती जाके, ठीक है। और दूसरा मैं ये थाना कोर्ट कचहरी इसका बारे में मुझे कोई नॉलेज नहीं है, क्योंकि कभी मेरा घर पे ये सब हुआ नहीं है, ना कभी मैंने किया, ना कभी मेरा फैमिली वाला कभी किया, इसी विषय से मेरा कोई नॉलेज नहीं है। और तीसरे में मैंने सोचा जो अगर ये सब में मैं घुली, जैसे माही मनीषा का मैटर में बहुत दिन तक मैं घुली पड़ी हुई थी, क्योंकि तमाम मीडिया वाला का तमाम सवाल तरह तरह के सवाल, उसमें मैं उलझी इतनी पड़ी थी जो मैंने अपना फ्यूचर में ध्यान नहीं दिया था, ठीक है। ऊपर में मैं सोच रही थी अगर ये बंदा के साथ भी अगर ऐसा ही हो गया तो कहीं ना कहीं मेरा फ्यूचर बर्बाद हो जाएगा, कहीं ना कहीं मैं अपना फ्यूचर से ध्यान उठा के यही सब में मेरा ध्यान चल जाएगा, इसलिए मैंने कोई रिएक्शन नहीं लिया। लेकिन मैं सभी दर्शकों से एक बार हाथ जोड़ के निवेदन करना चाहूँगी, चाहे आप एक मीडिया वाले, आपसे भी मैं निवेदन करना चाहूँगी, आप लोग जाके प्लीज़ उसका वो लाइव वीडियो ज़रूर देखिएगा, जिस लाइव वीडियो में उसने मेरे बारे में बोला है, ठीक है। वो जिस चैनल से छोड़ा वो चैनल मैं इनको दे दूँगी, ये स्क्रीन में दे देंगे, आप लोग सर्चिंग मार के प्लीज़ एक बार उसका वो वीडियो देख लेना, जो शुरू से लेके एंड तक ले उन्होंने एक लड़की के, एक लड़की से कैसे बात किया जाता है, चाहे किस भाषा का प्रयोग करके बात किया जाता है, उन्होंने कोई चीज़ का मतलब कमी उसमें नहीं रखा है। और उन्होंने मेरे ऊपर जिस जिस भाषा का प्रयोग किया है, कहीं ना कहीं उस वीडियो को देख के आपको पता चल जाएगा जो कौन कितना अच्छा है और कौन कितना सच्चा है। मैं इतना ही अपना दर्शकों से निवेदन में करूँगी।
तो आप लोग देख रहे हैं TSF News. हालांकि मैं भी एल्बम में और वीडियो में काम दिलवाता हूँ, लेकिन आप लोगों से मैं बता दूं कि आप लोग जो है ऐसे अकेले जाते हैं और वहाँ पे आ, जो ये घटना घट रहा है तो कृपया आप लोग पहले ही वो चीज़ पहले जो भी है आ, जो मालिक है जिसके थ्रू आप लोगों से बात होता है उस तरह से पहले ही ये कर कर वो तभी जाए। और हमारे तरफ से जो भी लड़कियां जाती है वो हम लोग पहले ही बता देते हैं कि आपकी जिम्मेदारी जो है खुद होगी। तो
उसके बाद जब आधा रास्ते से रिटर्न जा रहे तो उन्होंने ऐसे बोला जो दो कलाकार पहले फेल मार चुका है तो आप ऐसा मत कीजिए। तो हम बोले ठीक है तो कोई बात नहीं, हम कल सुबह को आ जाएंगे जब आपका शूट होगा। तो बोले नहीं आप यहीं पे आके रेस्ट कर लीजिएगा, बहुत फैसिलिटी यहाँ पे रूम है, आप आइएगा आके आप रेस्ट कर लीजिएगा। तो हम बोले ठीक है कोई बात नहीं। तो फिर हम लोग चलने लगे वहाँ से। तो जब आधा रास्ता फिर गए तो गाड़ी का तेल मतलब ख़त्म का ही था, तो उन्होंने फिर वो दो हज़ार रुपये जो हमने उनको रिटर्न किया तो उन्होंने फिर भेजा। तो तेल वेल डलवा के हम लोग पहुँचे छः से साढ़े छः बजे के करीब। लेकिन वो बंदा लाइफ में झूठ बोलता है, जो हम लोग दस बजे का बाद जाके मतलब पहुँचे, तो ड्राइवर भी मेरा गवाही में है। छः से साढ़े छः बजे जाके वहाँ पे पहुँचे। अब जब पूछ रहे हैं जो सर रूम कहाँ है दे दीजिए, हम लोग जाके रेस्ट कर ले उसके अंदर। तो वो बोल रहे हैं जो ठीक है पाँच मिनट रुकिए हम रूम का व्यवस्था कर रहे हैं। फिर उसके पाँच मिनट के बाद फिर उनसे जाके बोला गया रूम का बारे में, तो उन्होंने फिर पाँच मिनट वेट करने के लिए बोला। ऐसे पाँच मिनट करते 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 रात पौने एक बज गया। अब जब पौने एक बज गया तब हमको मतलब बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गया, गुस्सा भी बहुत ज़्यादा आ गया। ये बंदा तब से पाँच मिनट कर रहा है, रात का पौने एक बजने जा रहा है, वो भी ठंडा का टाइम है, और ऊपर से ड्राइवर बोल रहा है जो देखिए आप लोग अगर गाड़ी में ही ऐसे रहिएगा, हम अगर रात में नहीं सो पाएंगे तो सुबह को हमसे गाड़ी नहीं चलाया जाएगा। तो फिर जाके उनको हम बोले जो देखिए एक काम कीजिए आप लॉज का गेट खुलवा दीजिए, बाहर अगर कोई होटल होता है तो हम लोग बुक करके उसमें रह लेंगे, आपका शूट होने का एक घंटा का पहले हम आके हाजिरी दे देंगे। तो वो बंदा गेट भी नहीं खोलता है, फिर बोलता है जो हाँ पाँच मिनट रुकिए अभी तुरंत हम व्यवस्था करके लाके दे रहे हैं, बोल के गाड़ी लॉक करके अपना गाड़ी में जाके वो सो जाता है और वहाँ पे अगल बगल किसी को नहीं दिखाई देता है।
उसके बाद जैसे भी ढूँढ-ढाँड के फिर उनको गाड़ी से निकाले, हम बोले ये सब क्या हो रहा है? कलाकार को बुला के आप ऐसे ही कर रही है, अच्छा बात थोड़ी है। तो हॉल में मतलब 15 से 16 लड़का मौजूद था, वही हॉल में एक पलंग लगा हुआ था जिसमें 7-8 लड़के मतलब मौजूद थे, कुछ-कुछ लड़के सो के थे, कुछ-कुछ बैठ के अपने मोबाइल मतलब यूज़ कर रहे थे। तो वो बंदा मुझे बोलता है जो जाके चौकी में मतलब पलंग पे जाके तुम सो जाओ, वो लड़का लोग का बीच में, ठीक है? कोई बात नहीं, वो लोग तो हम ही लोग का ना स्टाफ है, आप भी स्टाफ है, जाके उन्हीं में से सो जाइए। हम लोग देखिए सबसे पहला बात हम एगो लड़की है, उतना लड़का का बीच में हम नहीं सो सकते और नहीं मुझे खुला में सोने का आदत है। तो एक रूम था बगल में, एक छोटा-सा रूम था जिसमें छोटा-सा एक चौकी लगा था, उसमें 3 कलाकार पहले से मौजूद थे। वो लोग अपने में मतलब किचन कर रहे थे क्योंकि वो कलाकार को भी 2 गाने के लिए बुला के 4 गाना शूट करवाया गया। शाम को छोड़ देने का बात था, रात हो गया, उन लोग को छोड़ नहीं रहा था, वो लोग अलग से कचरापंती कर रहे थे। और सर में भी बहुत ज़्यादा दर्द था। हम बोले इस रूम में हम नहीं रह सकते, आपने जब बोला है जो फैसिलिटी रूम है, अच्छा रूम है, तो आप एक सिंगल रूम हम लोग को दीजिए ताकि हम लोग जो 4 आदमी आए हैं, हम लोग एक ही साथ में हम लोग रह लेंगे। अब मेरे संग मेरी बहन भी गई थी, तो हम बोले जो ठीक है हम लोग एक साथ रह लेंगे, आप एक रूम दीजिए। तो उन्होंने कुछ रिस्पॉन्स नहीं दिया। लास्ट में
होता ना होता ना।
लास्ट में मैंने खुद लॉज मालिक से जो लॉज का ऑनर थे उनसे जाके मैंने बोला भैया अगर कोई रूम खाली होगा हम आपको पेमेंट दे दे रहे हैं, एक रूम हम लोग को खुलवा दीजिए। तो जो वो बेचारे लॉज मालिक थे बहुत ही अच्छे थे, वो अपना रूम मतलब हम लोग को दे के वो अब दूसरा रूम में जाके वो सो गए, ठीक है। और उसके बाद शूट करने का था 10 बजे से टाइम, लेकिन उन्होंने 6 बजे मुझे जगा दिया। ऐसे रात में सोते-सोते 2 अढ़ाई बज गया था, ऊपर से 6 बजे उन्होंने उठा के रेडी-वेडी करवा के हमको बैठा के रख दिया। 10-11 बजे शूट चालू हुआ। अब जब शूट चालू हुआ, देख रहे हैं जो गाना जब बजा, गाना दूसरा गाना था।
दूसरा गाना था।
जी, वो एक अश्लील गाना था, जैसे कि चुम्मा लेत में बनावत तारो वीडियो ए यारो वो वायरल करबा का, ठीक है? वो गाना था। हम बोले आप तो हमको व्हाट्सएप में दूसरा गाना भेजे थे, फिर मैंने अपना व्हाट्सएप चेक भी किया करके वो दोनों गाना बारी-बारी से बजा के मैंने देखा, जो दोनों गाना के संग ये गाना मैच कर रहा है कि नहीं, तो कहीं से वो गाना मैच नहीं कर रहा था क्योंकि वो गाना ही दूसरा था। तो उनको मैंने बोला ये 2 गाना आप मुझे भेजे हैं, तो ये 2 गाना पे शूट नहीं करवा के मुझसे ये गाना पे आप क्यों शूट करवा रहे हैं? तो बोले ये गाना शूट करने के लिए जो actress आने वाली थी उसने कैंसिल कर दिया और आप एक कलाकार हो के कलाकार का परेशानी समझ सकते हैं, आप कर दीजिए, बढ़ा चढ़ा के हमसे पैसा कुछ ज़्यादा ले लिया। मुझे देखिए पैसा का बात नहीं, जब कलाकार का बात बोले तो कोई बात नहीं कर लेते हैं। तो ब पहला स्टेप जैसे कि दिया, जो लड़की टहलते हुए जाएगी, लड़का पीछे करते-करते हुए आएगा, आके लड़की के संग ज़ोर-ज़बरदस्ती मतलब वीडियो बनाने लगेगा, ठीक है। तो कोरियोग्राफर ने स्टेप दिया था जो पीछे से लड़का आके लड़की का हाथ पकड़ के मोबाइल निकाल के मतलब वीडियो बनाएगा, ऐसे शूट हो रहा है। तो वो बंदा क्या करता है, पीछे पीछे करते-करते तो मेरा सही आता है, लेकिन आके मतलब पीछे तरीके से पूरा ऐसे बदन में जकड़ के पकड़ लेता है, ठीक है। जो उनका हाथ था कुछ मतलब बदन का मेरा उल्टा-सीधा।